सब्सक्राइब करें आज़ाद इंडिया यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। धन्यवाद।
इतिहास के पन्नों में ज़्यादातर लोगों ने औरंगज़ेब को बहुत अच्छा व्यक्ति बताया है या कि उन्हें एक अच्छा शासक बताया है। कहा जाता है कि अगर वो हिंदू हिंसक थे, पर फिर भी वो अच्छे शासक थे। मैं एक बात ये पूछना चाहता हूँ कि अगर वो हिंदू हिंसक थे तो वो अच्छे शासक कैसे बन सकते हैं? जबकि एक राजा का कर्तव्य होता है कि वो अपनी प्रजा को एक समान देखे, ना कि किसी में भेदभाव करे। अगर वो किसी एक धर्म में भेदभाव करते थे तो फिर वो एक अच्छे शासक कैसे हो सकते हैं? इसके बाद मैं आपको एक ऐसा सबूत दूँगा जिसके बाद में आपको ये सोचने की आवश्यकता नहीं रहेगी कि औरंगज़ेब अच्छा व्यक्ति था या अच्छा राजा था, या कि एक बुरा व्यक्ति था या बुरा राजा था। देखिए, सात चार सोलह सौ पिचासी को औरंगज़ेब ने ये ऑर्डर दिया था कि पूरे साम्राज्य में हिंदुओं को मुसलमान बनाया जाए, एक मर्द के लिए चार हज़ार और दो हज़ार प्रति माह महिला के लिए दिया जाएगा। ये ओरिजिनल डॉक्यूमेंट राजस्थान के बीकानेर संग्रहालय में रखा हुआ है। अगर आप में से कोई भी चाहता है तो ये देख भी सकता है। इसकी एक इमेज मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये जो आप इस टाइम ये इमेज देख रहे हैं, ये उसी की इमेज है। अब इसके बाद जो लोग ये कहते हैं कि औरंगज़ेब एक अच्छा व्यक्ति था, कि उसने अच्छा शासनकाल चलाया, उसके मुकाबले का कोई भी शासक नहीं था, तो वो लोग ये बता दें कि एक राजा का कर्तव्य क्या होता है कि वो अपनी प्रजा में भेदभाव कर सकता है या वो न्याय के लिए अलग अलग कर सकता है। औरंगज़ेब अच्छा शासक था, पर केवल इस्लामिकों के लिए। यहाँ तक कि मुगल में भी जो इस्लामिक थे केवल उन्हीं के लिए थे, बाहर के लोगों के लिए वो भी नहीं था। इतना ज़्यादा घटिया इंसान था, जब तक वो ढाई मन जनेऊ नहीं निकलवा लेता था, ढाई मन खोपड़ियाँ नहीं काट लेता था, तब तक वो जो है रोटी नहीं खाता था। और आप लोग उसे अच्छा शासक बनाते हैं। अरे इतिहास में ऐसे लोगों के लिए तो जगह नहीं होनी चाहिए। और हमने अपने पूरे पूरे ग्रंथ जो है इन्हीं के इतिहासों से भर डाले, इनकी वाहवाही में अपने पूरे इतिहास के ग्रंथ भर डाले। आप लोग सोच सकते हैं कि अगर एक व्यक्ति कोई इतना ज़्यादा धूर्त हो सकता है, इतना ज़्यादा धिक्कारी हो सकता है, तो आज के समय में उसमें समाज का क्या अधिकार रहेगा कि उसे समाज से बहिष्कृत किया जाए। पर आ नहीं, हमारे जो इतिहासकार थे उन लोगों ने उसे जो है बहुत बड़ा व्यक्ति बना दिया, बहुत महान राजा बना दिया। आप ये देख सकते हैं, जिन लोगों को उर्दू नहीं आती वो लोग खुद बीकानेर में जाके देख सकते हैं या किसी और से अपने पास वाले से सब इसको समझने में उसकी सहयोगी ले सकते हैं, जैसा आपकी मर्जी हो। पर ये जो है आपके सामने है। कहते हैं ना कि सांच को आँच नहीं, तो अगर सांच को आँच नहीं तो ये आपके सामने आप खुद ही देख सकते हैं, प्रमाण है ये। सत्य को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती है, फिर भी आपके सामने ये प्रमाण है। देख लीजिए, समझ लीजिए। मिलती हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।